ओके सर, अब आपको पिक्सल पता चल गया। पिक्सल क्या है? It represent the shortest possible unique position, ठीक है। डेफिनेशन क्लियर कीजिएगा। एलिमेंट है कि ऐसा छोटा एलिमेंट है दैट कैन बी डिस्प्लेड, जिसको दिखाया जाता है on the monitor without overlapping. मतलब ऐसा नहीं होता कि एक पिक्सल के ऊपर और भी एक पिक्सल आ गया, ओवरलैप नहीं करते, हर किसी को रिप्रेजेंट किया जाता है जुदा जुदा। There are two ways to display an image, दो तरीके से लिखा जाता है भाई। एक होता है रास्टर स्कैन डिस्प्ले, एक होता है वेक्टर स्कैन डिस्प्ले। अब ये क्या होते हैं ये मैं थोड़ा सिंपल आपको इन दोनों के डिफरेंसेस बना बता देता हूँ भाई। जो हमारे पास एक ऐसे डिस्प्ले होते हैं, ऐसा मॉनिटर होता है जो रास्टर होता है, या ऐसा मॉनिटर होता है जिसको वेक्टर कहते हैं। तो ये जो वेक्टर होता है डिस्प्ले, वो अपने पास शो करता है सिर्फ पॉइंट को, लाइन को, कैरेक्टर्स को और ये कर्व्स को, ठीक है। ये क्या शो करता है? इसी टाइप के शो को, कर्व को शो करना है, सॉरी को ड्राइंग्स को शो करता है, लाइन को, पॉइंट्स को। और अगर हम, अगर कोई तस्वीर इसमें बन जाती है, मिसाल तौर इसमें एक सॉफ्टवेयर है एडोब, कौन सा, इलस्ट्रेटर। अगर एडोब इलस्ट्रेटर में आप कोई तस्वीर बना लोगे तो क्या होगा, इसको जब आप बड़ा करते जाओगे, स्केलिंग मतलब इसको जूम करते जाओगे, तो ये टूटेगी नहीं। क्या होगा, टूटेगा नहीं। आपको लगेगा यार पिक्चर बड़ी परफेक्ट बन गई है, इसको जितना जूम कर रहे हैं तो ये तो ख़राब हो नहीं रही। तो इस टाइप के जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो कहलाते हैं वेक्टर में, ठीक है, वो वेक्टर वाले सॉफ्टवेयर में बन रहे होते हैं, ठीक, ओके। और जो है हमारे पास इसको स्कैन कन्वर्जन हार्डवेयर रिक्वायर्ड। अब इसके लिए हार्डवेयर की अच्छी हार्डवेयर की ज़रूरत नहीं होती, इसको जो है, जो है कन्वर्जन इसकी आसानी से हो जाती है। स्मॉल साइज़ होती है साइज़ की, ठीक है। और प्रिंटिंग पर्पज़ के लिए ये भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल किए जाते हैं, जैसे पीडीएफ हो गया, ठीक। और हमारे पास मुकाबले में एक रास्टर हमारे पास डिस्प्ले है, स्कैन डिस्प्ले, जो क्या करता है अपने पास सॉलिड एरिया कलर की पैटर्न बहुत ज़्यादा रखता है, ठीक है। और इसमें अंदर ज़्यादातर पिक्सल को इस्तेमाल किया जाता है। और यहाँ पर जो होता है मिसाल तौर कलर कॉम्बिनेशन ज़्यादा होती है, तो अगर तस्वीरें इनको जूम किया जाए तो ये टूट जाती हैं, डिस्टोर्जन हो जाता है, तस्वीरें आपको बिखरती हुई दिखाई देती हैं, क्लियरिटी में थोड़ी कम हो जाती है। इस तरह हमारे पास जो है इसको लिए हार्डवेयर भी अच्छा रिक्वायर होता है। जितनी अच्छी ग्राफिक वाली आप वीडियो या गेम डाउनलोड करते हैं, चलाना चाहते हैं, उसके लिए उतना अच्छा सॉफ्टवेयर भी हार्डवेयर चाहिए होता है, मतलब ग्राफिक कार्ड चाहिए होता है इनडायरेक्टली, ओके। और ये साइज़ भी बिगर होता है। इसमें अंदर हमारे पास बहुत सारी फ़ाइल, अगर आपने आपने कभी भी तस्वीर निकाली हो तो जेपीजी फॉर्मेट में होती हैं, इसका फुल फॉर्म देख लीजिएगा, ठीक है। तो ये कैटेगरी आ जाती है रास्टर वाले में, ठीक। और उसके बाद हमारे पास resolution क्या है, ये वर्ड बहुत कॉमन है, Aspect ratio, ये दोनों वर्ड कॉमन है। मिसाल तौर अब ये आप देख रहे हैं स्क्रीन के ऊपर लिखा हुआ है उमर फारूक, ये एक सीरीज़ है, ठीक है। तो इस ये असल में क्या एक तस्वीर है हमारे पास, ये क्या एक तस्वीर है। अब तस्वीर में जितने डॉट लग लग कर ये मिल मिल के ये तस्वीर जो बनी है, तो हम कहेंगे कि भाई ये जो डॉट डॉट मिल मिल के जो तस्वीर बनी है, इसे हम कहते हैं resolution. क्या कहा मैंने, फिर से बात कर, जैसे ये एक और मूवी है जिसको कहते हैं लायन ऑफ डेजर्ट, ठीक है, ये उमर मुख्तार रियल स्टोरी पे बनी है और ये भी एक पूरी तस्वीर है, ठीक है।
और ये क्या है कि जितने भी नंबर ऑफ पिक्सल, ठीक है, इस्तेमाल हुए हैं इस इमेज को बनाने के लिए, ये रिप्रेजेंट करता है resolution को। क्या मैंने कहा अभी? मैंने कहा जैसे ये आंख है, ये टोटल तस्वीरों को जितने डॉट लगे हैं इसको हम कहते हैं ये resolution है, ठीक है। और मिसाल फिर अगर the number of pixels in image, आप ऐसा शॉर्ट भी कह सकते हैं कि number of pixels in an image. तो resolution है वो चीज़ है जो क्या करती है, रिप्रेजेंट करती है विड्थ एंड हाइट। अब मैं आपसे कहूँ ये विड्थ में कितने जो है हमारे पास पिक्सल हैं और हाइट में कितने पिक्सल हैं, अब यहाँ पर बातें आ जाएंगी दूसरी, ठीक है। चलें तो as well as the total number of pixel भी आप कह सकते हैं ना, ऐसा भी कह सकते हैं ना the total number of pixel in image, बिल्कुल ये भी सही रहेगा, ठीक। और हमारा बहुत सारे resolution होती है, जैसे सेवन ट्वेंटी पी, बहुत सारे resolution, जैसे फुल एच डी, टू के, ये अल्ट्रा एच डी, ठीक है। अब जो हमारे पास मिसाल तौर में आपसे कहूँ कि भाई अपने इस जो है कंप्यूटर पे आपकी resolution कौन सी सेट है जो आपकी स्क्रीन पर दिखा रही है पिक्चर, ये कितनी resolution आपकी है कंप्यूटर की, हाई विड्थ एंड हाइट कितनी है, आप बोलेंगे सर ये पता ही नहीं। आप क्या करें, राइट क्लिक करें डेस्कटॉप पर, ठीक है, और यहाँ पर आप जाएँ डिस्प्ले सेटिंग के अंदर, डिस्प्ले सेटिंग पर आप जाएंगे तो आपका इस तरह की सेटिंग आ जाएगी सामने। और आप यहाँ देखें लिखा है resolution, बिल्कुल देख रहे होंगे आप resolution, तो यहाँ लिखा है वन नाइन टू ज़ीरो और वन ज़ीरो एट ज़ीरो, इसका मतलब है वन नाइन टू ज़ीरो आपकी विड्थ पे और वन ज़ीरो एट ज़ीरो आपके हाइट, ठीक है। ये रिप्रेजेंट कर रही है टोटल मिलाते हुए आपके पिक्सल्स को। वेल, इसी तरीके से Aspect ratio क्या होता है भाई? Aspect ratio का मतलब होता है आपका मोबाइल आपने लिया, आपकी विड्थ जो है वो कितने जो है वो कितने उसकी इंच है, और ये नाइन इंच का मिसाल तो जो भी आप इसको ले लें, ठीक है ना, विड्थ सिक्सटीन और नाइन, इसको क्या करते हैं आप कंपेयर कर रहे होते हैं। आप क्या करते हैं असल में ये बता रहा होता है कि भाई जो पॉइंट्स रिप्रेजेंट करते हैं आपके वर्टिकल्स को, जो पॉइंट रिप्रेजेंट करते हैं टोटल आपकी इस हाइट को, इन टोटल का इन टोटल का रेशो बनाओ। क्या बनाओ? रेशो बनाओ। मिसाल तौर आपने कहा कि फाइनली Aspect ratio क्या है, is ratio vertical points, जो वर्टिकल पॉइंट को रिप्रेजेंट करते हैं और हॉरिजॉन्टल पॉइंट को रिप्रेजेंट करते हैं, हम उसे कहते हैं Aspect ratio. उसका फार्मूला क्या है, विड्थ इंटू हाइट, ठीक है। तो हमें एक चीज़ तो पता चल गई थी कि भाई ये जो है सिक्सटीन है और ये हमें नाइन है मिसाल, ठीक है। और इन दोनों का रेशो निकालेंगे तो ये हो जाएगा वन पॉइंट सेवन सेवन, क्योंकि आपने फार्मूला लगा दिया यहाँ पर, ठीक है बेटा। तो इसी तरीके से आप देखेंगे, अगर मैं आपसे ये देख रहा हूँ एस डी क्या लिखा हुआ है, एस डी स्टैंडर्ड डेफिनेशन। हमारे पास बहुत सारे इस तरह की रिप्रेजेंटेशन हुई थी जब हमारे पास नए नए आए थे स्क्रीन, नए नए इसमें जो थी रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंट कर रहे थे पिक्सल्स को मोबाइल के अंदर मिसाल तौर, तो भाई फोर एटी पिक्सल इस्तेमाल हो रहे हैं स्टैंडर्ड के लिए, ठीक है। और इसका जो है उसको साइज़ बताया गया कि भाई ये जो है सिक्स फोर्टी जो होगी इसकी विड्थ होगी और हाइट के लिए फोर एटी होगा। इसका रेशो निकालो, रेशो निकालोगे तो वन पॉइंट थ्री होगा। इस तरीके से सबके रेशो हम निकाल सकते हैं। उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको समझ आ गया हो कि ये क्या चीज़ हो रही है, ठीक।
उसके बाद अगर कोई भी इमेज आपके पास आ गई, जैसा ये एक इमेज है, तो अगर आप इमेज को थोड़ा सा ऐसे क्लिक करोगे ना, थोड़ा सा ऐसे क्लिक करके रखोगे तो यहाँ आप देखोगे इस इमेज के सामने क्या डायमेंशन लिखी हुई है, देखिए ना, four nine eight eight into three nine eight eight. तो ये फोर नाइन एट एट क्या है बेटा? ये फोर नाइन एट एट आपकी विड्थ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं और ये थ्री नाइन नाइन आपकी हाइट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं इस तस्वीर के। और अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो क्या पता चल जाएंगे? पता चल जाएंगे टोटल आपके पिक्सल कितने इस्तेमाल हैं इसके अंदर। बात समझ में आ रही है? उम्मीद करता हूँ आ गई होगी यहाँ तक। तो एक चीज़ समझ आ गई, पिक्सल हमें समझ आ गया कि small tiny dot is called as a pixel. और ये जो पिक्सल है हमारे पास, जब मैंने आपसे कहा था कि बारह मेगा पिक्सल का अगर आपके पास कैमरा होगा तो उसका मतलब क्या होगा, तो जैसे आपने जैसे आपने ये देखा यहाँ पर जो है टीनी डॉट्स मिल मिल के एक तस्वीर बना रहे होते हैं। तो अगर मैं आपसे कहूँ आपके कैमरा अगर एक मेगा पिक्सल की है तो इसका मतलब हुआ कि वो एक मेगा पिक्सल की कैमरा जो है टोटल पिक्सल कितने बना सकती है भाई? एक मिलियन बना सकती है। और अगर मैं आपसे कहूँ कि ट्वेल्व मिलियन मेगा पिक्सल की अगर कैमरा है तो तो इसका मतलब वो बारह मिलियन टोटल पिक्सल बना सकती है, प्रोड्यूस कर सकती है। ठीक, एक और बात ध्यान में रखिए, स्क्रीन पर सीआरटी पर अगर आपके कैथोड रे ट्यूब पर मॉनिटर पे जब अगर कोई तस्वीर दिखाई जाती है तो कंटिन्यू आपको पता होते हैं कि रेस क्या होते हैं, टिक हो क्लिक हो कर रहे होते हैं, हिट हो रहे होते हैं स्क्रीन पर, फास्फोरस स्क्रीन पर। तो मैं चाहता हूँ कि भाई ये स्क्रीन पर जो, क्योंकि फास्फोरस का क्या होता है कि वो थोड़े टाइम के लिए ग्लो हो जाता है फिर ख़त्म हो जाता है, तो मैं चाहता हूँ ये कंटिन्यू ग्लो रहे। मैं चाहता हूँ कि कौन सी ऐसी टेक्निक है जिससे मैं इसे कंटिन्यू ग्लो करता रहूँ, जैसे पिक्चर हमेशा बरकरार रहे, वो दिखाई देती रहे मुझे। और वो कौन सा तरीका है? वो है refresh rate. वो refresh rate जितना ज़्यादा होगा तस्वीर जो हमारी होगी वो क्या होगी, वो वो क्लियरिटी में होगी, वो फ्लिकरिंग नहीं करी होगी। ऐसा ना फ्लिकरिंग कर रही होती है, झटके दे रही होती है, ठीक है, जा रही होती है, आ रही होती है तस्वीर, तो ये नहीं होगा। इसको जितना रिफ्रेश ज़्यादा होगा उतना हमारी तस्वीर स्टेडी रहेगी, ठीक है, कंटिन्यू परसिस्टेंस रहेगी उसके अंदर, ठीक। तो ये था हमारे पास refresh rate. उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया हो। अपना ख्याल रखिएगा, कमेंट्स बताइएगा। अल्लाह हाफिज़।